गुड मॉर्निंग, आज है 26 अप्रैल वेडनेसडे और यह है Intraday Idea Morning Update, जिसमें आपको आज के लिए मार्केट का डायरेक्शन बताया जाएगा। एक बार डिस्क्लेमर जरूर रीड करें। तो आइए देख लेते हैं आज के लिए कैसा रहेगा पूरे दिन का market setup. Power, PSU bank और ऑयल और गैस नामों द्वारा समर्थित 25 अप्रैल को अस्थिर सत्र में भारतीय इक्विटी बेंचमार्क पॉजिटिव नोट पर समाप्त हुआ। करीब सेंसेक्स चौहत्तर दशमलव छह एक अंक या शून्य दशमलव एक दो प्रतिशत बढ़कर साठ हजार एक सौ तीस दशमलव सात एक पर और निफ्टी छब्बीस अंक या शून्य दशमलव एक पाँच प्रतिशत बढ़कर सत्रह हजार सात सौ उनहत्तर दशमलव तीन शून्य पर था। मिलेजुले वैश्विक संकेतों के बीच बाजार फ्लैट खुला और पूरे सत्र के दौरान सीमित दायरे में बना रहा। सेक्टरों में पावर और पीएसयू बैंक इंडेक्स प्रत्येक में एक प्रतिशत से अधिक थे, जबकि metal, infra, capital goods, oil और गैस और रियल्टी प्रत्येक में शून्य दशमलव पाँच प्रतिशत की वृद्धि हुई। बीएसई के मिड कैप और small cap index flat note पर बंद हुए। बीएसई पर 100 से ज्यादा शेयरों ने बावन वीक के हाई लेवल को छुआ। सात बजे की क्लोजिंग के हिसाब से एसजीएक्स निफ्टी ट्रेड कर रहा निगेटिव चालीस पॉइंट सत्रह हजार सात सौ पचास के लेवल पे एंड ग्लोबल मार्केट में बड़ी गिरावट के साथ क्लोज हुए। मिले जुले डेटा का सेगमेंट को देखते हुए उम्मीद है कि अपना इंडियन मार्केट आज गैप डाउन बेरिश ओपन होने की संभावना है। वॉल स्ट्रीट के प्रमुख औसत ने इस महीने अब तक की सबसे गहरी गिरावट का सामना किया है, क्योंकि यूपीएस के पूर्वानुमान ने मंगलवार को धीमी अमेरिकी अर्थव्यवस्था के बारे में निवेशकों की चिंताओं को बढ़ा दिया, जबकि क्षेत्रीय फर्स्ट रिपब्लिक बैंक में जमा राशि ने बैंक क्षेत्र के स्वास्थ्य के बारे में चिंता जताई। यूनाइटेड पार्सल सर्विस इंक के शेयरों में 10 परसेंट की गिरावट आई है, जो जुलाई 2006 के बाद से इसकी सबसे बड़ी दैनिक हानि है, जब कुरियर कंपनी ने अपने पूर्व लक्ष्य के निचले छोर पर पूरे साल के राजस्व का अनुमान लगाया था। इसने Dow Jones transport average index को तीन दशमलव छह परसेंट नीचे धकेलने में मदद की, जो सितंबर के बाद से एक दिन की सबसे बड़ी गिरावट है। साथ ही चिंता की बात यह है कि मंगलवार का डेटा अप्रैल में अमेरिकी उपभोक्ता विश्वास नौ महीने के निचले स्तर पर गिर गया था। डाउ जोन्स इंडस्ट्रियल एवरेज तीन सौ चवालीस दशमलव पाँच सात अंक या एक दशमलव शून्य दो परसेंट गिरकर तैंतीस हजार पाँच सौ तीस दशमलव आठ तीन हो गया और एस पी पाँच सौ पैंसठ दशमलव चार एक अंक या एक दशमलव पाँच आठ परसेंट की गिरावट के साथ चार हजार इकहत्तर दशमलव छह तीन पर बंद हुआ। दोनों ने बाईस मार्च के बाद से अपने सबसे बड़े एक दिवसीय प्रतिशत नुकसान को चिन्हित किया। नैस्डैक कंपोजिट दो सौ अड़तीस दशमलव शून्य पाँच अंक या एक दशमलव नौ आठ परसेंट गिरकर ग्यारह हजार सात सौ निन्यानवे दशमलव एक छह पर आ गया, जो नौ मार्च के बाद से एक दिन की सबसे बड़ी गिरावट है। पच्चीस अप्रैल को मोटे तौर पर लगभग पचास अंकों की रेंज के साथ ट्रेड करने के बाद निफ्टी पचास अंत में मध्यम लाभ के साथ बंद हुआ, जिससे डेली चार्ट पर दोजी प्रकार का कैंडलस्टिक पैटर्न बन गया। पैटर्न आगे बाजार के रुझान के लिए बुल्स और बियर्स के बीच टफ वॉर का संकेत देता है, जबकि इंडेक्स क्लोजिंग बेसिस पर सत्रह हजार आठ सौ अंक पर बने रहने में विफल रहा है। इंडेक्स सत्रह हजार सात सौ बासठ हाई पर ओपन हुआ और सत्रह हजार सात सौ सत्रह के निचले स्तर पर पहुंच गया, लेकिन शुरुआती घंटे के अंत में नुकसान की भरपाई की और शेष सत्र में उच्चतर कारोबार किया। यह छब्बीस अंक बढ़कर सत्रह हजार।
सात सौ उनहत्तर पर बंद हुआ, लगातार दूसरे सत्र के लिए ऊपर की ओर और हायर हाई चढ़ाव बना रहा, जो एक पॉजिटिव इंडिकेशन है। इसलिए यदि इंडेक्स 17,800 से ऊपर मजबूती से बना रहता है तो निफ्टी 50 17,860 और 17,900 से 18,000 के पहले के हाई लेवल की ओर बढ़ सकता है, जहां कुछ लाभ लेने की संभावना है, जबकि 17,500 से 17,600 महत्वपूर्ण सपोर्ट लेवल बना हुआ है। ऑप्शन डेटा ने संकेत दिया कि निफ्टी 50 आने वाले सत्रों में 17,500 से 18,000 के स्तर पर ट्रेड कर सकता है। अधिकतम कॉल ओपन इंटरेस्ट 18,000 स्ट्राइक पर था, इसके बाद 17,800 स्ट्राइक पर था। कॉल राइटिंग 17,800 स्ट्राइक फिर 18,000 स्ट्राइक पर देखी गई, जबकि अधिकतम पुट ओपन इंटरेस्ट 17,700 स्ट्राइक पर था, जो निफ्टी के लिए इमीडिएट सपोर्ट हो सकता है। इसके बाद 17,600 स्ट्राइक था। 17,800 स्ट्राइक पर पुट राइटिंग के साथ फिर 17,500 स्ट्राइक पर देखी गई। बैंक निफ्टी पॉजिटिव नोट पर 42,732 पर खुला और ट्रेडिंग सेशन के पहले भाग में धीरे धीरे दिन के उच्च स्तर 42,866 पर पहुंच गया। हालांकि दिन के मिडिल में यह 42,650 से 42,800 के लेवल के बीच 150 अंकों के रेंज के दायरे में मजबूत बना रहा। अंत में यह 43 अंकों की बढ़त के साथ बयालीस हजार छह सौ उनासी पर बंद हुआ और डेली चार्ट पर छोटे आकार के बेरिश कैंडलस्टिक पैटर्न का गठन किया। इंडेक्स ने पिछले दो ट्रेडिंग सेशन से हायर हाई हायर चढ़ाव बनाना शुरू कर दिया है और सपोर्ट धीरे धीरे हायर लेवल पर स्थानांतरित हो रहा है। अब इसे तैंतालीस हजार की ओर बढ़ने के लिए बयालीस हजार पाँच सौ के लेवल से ऊपर रहना होगा, फिर तैंतालीस हजार दो सौ के लेवल पर, जबकि नीचे की ओर सपोर्ट बयालीस हजार दो सौ पचास से बयालीस हजार के लेवल पर स्थानांतरित हो गया। बैंक निफ्टी में 43,200 के स्तर से ऊपर ब्रेकआउट भी एक उल्टे हेड एंड शोल्डर के पैटर्न की पुष्टि करेगा, जिसका पहला लक्ष्य चवालीस हजार होगा। वीकली ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट के आधार पर अधिकतम कॉल ओपन इंटरेस्ट बयालीस हजार सात सौ के बाद तैंतालीस हजार एक सौ स्ट्राइक पर देखा गया, जो आने वाले दिनों में निफ्टी के लिए एक महत्वपूर्ण रेजिस्टेंस लेवल होने की उम्मीद है। वीकली ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट के आधार पर अधिकतम पुट ओपन इंटरेस्ट बयालीस हजार पाँच सौ के बाद बयालीस हजार सात सौ स्ट्राइक पर देखा है, जो आने वाले दिनों के लिए एक महत्वपूर्ण सपोर्ट लेवल होने की उम्मीद है। नेशनल स्टॉक एक्सचेंज के अनंतिम आंकड़ों से पता चलता है कि विदेशी संस्थागत निवेशकों एफआईआई ने 407 करोड़ रुपए के शेयर सेल किए, जबकि घरेलू संस्थागत निवेशकों डीआईआई ने पाँच करोड़ रुपए के शेयर खरीदे। 25 अप्रैल को इंडिया विक्स, जो बाजार में अपेक्षित अस्थिरता को मापता है, एक दशमलव दो नौ प्रतिशत की गिरावट के साथ ग्यारह दशमलव छह सात से ग्यारह दशमलव पाँच दो के स्तर पर क्लोज हो गया। Today board meeting. Bajaj Finance, Can Fin Home, Indus Tower, Voltas, L and T and H D F C Life के लिए अगली बोर्ड बैठक 26 अप्रैल 2023 को ऑडिटेड रिजल्ट और डिविडेंड के उद्देश्य से है। नेशनल स्टॉक एक्सचेंज ने 26 अप्रैल के लिए अपनी एफ एंड ओ प्रतिबंध सूची में जील को जोड़ा है। एफ एंड ओ खंड के तहत प्रतिबंधित प्रतिभूतियों में वे कंपनियां शामिल हैं जहां डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट बाजार की व्यापक स्थिति सीमा के पचानवे प्रतिशत को पार कर चुके हैं। प्लीज वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching video. Happy trading.